नमस्ते बच्चों। बच्चों, जिस प्रकार हमारे हिंदी के अभ्यासक्रम में हिंदी पाठ्यपुस्तक का समावेश किया गया है, उसी प्रकार हिंदी व्याकरण पाठ्यपुस्तक का भी समावेश किया गया है। इस व्याकरण के पाठ्यपुस्तक में दो विभाग दिए गए हैं। पहला विभाग व्याकरण विभाग। व्याकरण विभाग में वर्णमाला, संज्ञा, सर्वनाम, लिंग, वचन आदि का समावेश किया गया है। तो दूसरा विभाग रचना विभाग। इस रचना विभाग के अंतर्गत kahani lekhan, निबंध लेखन, पत्र लेखन और आकलन आदि का समावेश किया गया है। बच्चों, हम धीरे-धीरे इन लेखन के प्रकारों का अध्ययन करेंगे। आज हम kahani lekhan किस प्रकार किया जाता है इसके बारे में जानकारी लेते हैं। बच्चों, आप सभी को कहानी सुनना या पढ़ना बहुत अच्छा लगता है। कहानी सुनने का या पढ़ने का मुख्य उद्देश्य मनोरंजन रहता है, लेकिन हर एक कहानी से हमें कुछ न कुछ सीख अवश्य ही मिलती है। हमारे घर में जो बड़े सदस्य होते हैं, जैसे दादा दादी, नाना नानी, माताजी पिताजी, वो हमें अलग-अलग कहानियाँ सुनाते हैं, जैसे पशु पक्षियों की कहानी, परियों की कहानी, अकबर बीरबल की कहानी। जब हम छोटे थे तो कहानी सुने बिना हमें नींद भी नहीं आती थी। लेकिन बच्चों, आपने कभी कौन सी कहानी लिखी है या कौन सी कहानी लिखने की कोशिश की है? नहीं ना? तो चलो आज हम kahani lekhan किस प्रकार किया जाता है और कहानी लिखने के लिए किस बात की ओर ध्यान देना आवश्यक है, इसके बारे में जानकारी लेते हैं। kahani lekhan करते वक्त हमें कुछ बातों की ओर ध्यान देना आवश्यक है, जैसे एक, कहानी की रूपरेखा अपने दिमाग में ठीक से बैठ जानी चाहिए। मतलब कहानी का मुख्य विषय कौन सा है, कहानी में कौन-कौन से पात्र हैं, इस कहानी के माध्यम से हम कौन सी सीख देना चाहते हैं, इसकी रूपरेखा हमारे दिमाग में ठीक से बैठ जानी चाहिए, तभी हमें kahani lekhan करने का आरंभ करना चाहिए। दो, कहानी का मुख्य विषय क्या है, इसे शुरू से अंत तक भूलना नहीं चाहिए।
जब हम कहानी लेखन का प्रारंभ करते हैं तो कहानी का मुख्य विषय क्या है, उसे अंत तक ध्यान में रखना है। यदि हम बीच में मुख्य विषय ही भूल जाएँगे तो हम कैसे ही कहानी लिखते जाएँगे, जिसका कोई मतलब ही नहीं। इसीलिए कहानी का मुख्य विषय क्या है, इसे शुरू से अंत तक भूलना नहीं चाहिए। तीन, कहानी का आरंभ करने के बाद उसका विकास ठीक ढंग से होना चाहिए। इसका ध्यान रखना है कि कौन सी बात पहले और कौन सी बात बाद में रहे। जब हम कहानी लिखने की शुरुआत करते हैं तो हमें उसका विकास ठीक ढंग से करना चाहिए। हमें इसका भी ध्यान रखना है कि कौन सी बात पहले लिखनी है और कौन सी बात बाद में लिखनी है। चार, एक संकेत के साथ दूसरे संकेत को बड़े ही अच्छे ढंग से जोड़ने की आवश्यकता है, ताकि कहानी की सभी बातें एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई लगे। जब हमें कहानी लिखने के लिए कहा जाता है तो कहानी की रूपरेखा या कुछ संकेत हमें दिए जाते हैं। तो एक संकेत के साथ दूसरे संकेत को योग्य विस्तार के साथ अच्छे ढंग से हमें जोड़ना चाहिए, ताकि कहानी की सभी बातें एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई लगे। पाँच, कहानी की भाषा की, कहानी में भाषा की ओर ध्यान देना चाहिए। शब्द और मुहावरों का सही उपयोग करना चाहिए। कहानी की जो भाषा है, वह सहज और सुलभ होनी चाहिए। कहानी में हमें प्रभावी शब्दों का प्रयोग करना चाहिए। बीच बीच में मुहावरों का भी उपयोग करना चाहिए, जिससे कहानी और भी मनोरंजक लगे। छः, कहानी का अंत बहुत प्रभावशाली होना चाहिए। हमने देखा कि कहानी का प्रारंभ या शुरुआत आकर्षक होना चाहिए, जिससे हमें वो कहानी सुनने में या पढ़ने में दिलचस्पी पैदा हो। उसी प्रकार कहानी का अंत भी बहुत प्रभावशाली होना चाहिए। कहानी के अंत में हमें उस कहानी से कौन सी न कौन सी सीख अवश्य ही देनी है।
कहानी का शीर्षक रोचक होना चाहिए, जिसमें पढ़ने वाले के मन में कहानी की उत्सुकता बढ़े। कहानी का जो शीर्षक है, वह रोचक होना चाहिए, क्योंकि बच्चों, पहले हम शीर्षक को सुनते हैं या पढ़ते हैं और हमें शीर्षक अच्छा लगा तो ही हम कहानी सुनने में या पढ़ने में दिलचस्पी लगाते हैं। इसीलिए कहानी का शीर्षक रोचक होना चाहिए, जिसमें पढ़ने वाले के मन में कहानी की उत्सुकता बढ़े। बच्चों, हम फिर से एक बार इन सभी जो बातें हैं, इनको दोहराते हैं। कहानी लेखन के लिए हमें इन सभी बातों की ओर ध्यान देना आवश्यक है। एक, कहानी की रूपरेखा अपने दिमाग में ठीक से बैठ जानी चाहिए। दो, कहानी का मुख्य विषय क्या है, इसे शुरू से अंत तक भूलना नहीं चाहिए। तीन, कहानी का आरंभ करने के बाद उसका विकास ठीक ढंग से होना चाहिए। इसका ध्यान रखना है कि कौन सी बात पहले और कौन सी बात बाद में रहे। चार, एक संकेत के साथ दूसरे संकेत को बड़े ही अच्छे ढंग से जोड़ने की आवश्यकता है, ताकि कहानी की सभी बातें एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई लगे। पाँच, कहानी में भाषा की ओर ध्यान देना चाहिए। शब्द और मुहावरों का सही उपयोग करना चाहिए। नंबर छः, कहानी का अंत बहुत प्रभावशाली होना चाहिए। और सात, कहानी का शीर्षक रोचक होना चाहिए, जिसमें पढ़ने वाले के मन में कहानी की उत्सुकता बढ़े। इन सभी बातों को यदि ध्यान में रखकर हम कहानी लेखन करते हैं तो कहानी रोचक और मनोरंजक लिख सकते हैं। बच्चों, जब आपको कहानी लेखन करने के लिए कहा जाता है तो उस कहानी की रूपरेखा, कुछ संकेत आपको दिए जाते हैं और उन्हीं संकेत के आधार पर आपको कहानी लेखन करना होता है। जैसे मालिक का गधे की पीठ पर नमक लादना, नदी पार करते समय नमक का घुल जाना, बोझ हल्का हो जाना, दूसरी बार रुई लादना, भीगने पर बोझ बढ़ जाना और तकलीफ उठाना, शिक्षा। इस प्रकार कहानी की रूपरेखा या संकेत आपको दिए जाते हैं। इन संकेतों के आधार पर आपको पहले आपके दिमाग में उस कहानी के बारे में सोचना होता है, कुछ कल्पना करनी होती है। जैसे एक गाँव में एक आदमी रहता था। वह हर दिन नमक की बोरियाँ बाज़ार में बेचता था। उसके पास एक गधा था, लेकिन गधा बहुत ही आलसी और कामचोर था। मालिक गधे के पीठ पर नमक की बोरियाँ लाद कर बाज़ार लेके जाता था। रास्ते के बीच एक नदी थी। हर दिन उस नदी को पार करके बाज़ार जाना पड़ता था। ऐसे ही एक दिन मालिक गधे को लेकर नदी पार कर रहा था। अचानक गधे का पैर फिसल गया और गधा नदी के पानी में गिर पड़ा। मालिक ने बहुत परिश्रम के साथ गधे को पानी से बाहर निकाला और देखा किधर गधे को लगा तो नहीं ना, लेकिन गधा सही सलामत था। गधे ने यह महसूस किया कि उसके पीठ पर जो बोझ था वह हल्का हो गया था। बच्चों, क्यों हल्का हो गया उसके पीठ पर का बोझ? क्योंकि गधे के पीठ पर नमक था और वह सब नमक पानी में घुलकर बह गया था। गधा बहुत खुश था। उसने सोचा, क्यों न मैं रोज ऐसा करूँ। उसके बाद मालिक गधे को लेकर घर वापस लौट आया, क्योंकि बाजार जाकर कुछ फायदा ही नहीं था। सारा नमक पानी में बह गया था। दूसरे दिन मालिक ने फिर गधे के पीठ पर नमक की बोरियाँ लाद दी और बाजार की ओर निकले। जैसे ही नदी पार कर रहे थे, गधा जानबूझकर पानी में गिर पड़ा। फिर से सारा नमक पानी में घुलकर बह गया। गधा बहुत खुश था क्योंकि उसकी युक्ति काम आई थी, लेकिन मालिक परेशान हो गया क्योंकि उसका नुकसान हो रहा था और आज उसने साफ-साफ देखा था कि गधा जानबूझकर पानी में गिर पड़ा था। मालिक ने सोचा, अब गधे को सबक सिखाना आवश्यक है, उसे पाठ अवश्य सिखाना चाहिए। अगले दिन मालिक ने गधे के पीठ पर रुई ला दी। गधा पहले ही खुश था। उसने सोचा, अरे आज तो पहले से ही मेरे पीठ पर का बोझ हल्का है और नदी के पानी में जाने के बाद वह और भी हल्का हो जाएगा। यह सोचकर गधा और माल गधा माल बाजार की ओर निकल पड़ा।
जैसे ही नदी आई, फिर से गधा जानबूझकर पानी में गिर पड़ा। लेकिन आज गधे के पीठ पर का बोझ कई गुना बढ़ गया था, क्योंकि रुई ने बहुत सारा पानी सोख लिया था। गधे को अभी चलने को भी नहीं हो रहा था। बहुत परिश्रम के बाद परेशान होकर गधा नदी से बाहर आ गया। अभी गधे को चलने को भी नहीं हो रहा था। उसके बाद उसको सबक सिखाने के लिए मालिक ने भी उसकी खूब पिटाई की। बच्चों, इस प्रकार हमें कहानी की कल्पना करनी है, कहानी के बारे में सोचना है। अभी इसी कहानी के साथ साथ हमें इस कहानी से क्या शिक्षा मिलती है, इसके बारे में भी लिखना है। तो बच्चों, इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? तो जीवन में कभी भी कामचोर नहीं बनना चाहिए। यही इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है। अभी इस कहानी को हमें शीर्षक भी देना है, योग्य शीर्षक ही देना है। आपने सोचा है इस कहानी का शीर्षक क्या है? शीर्षक मतलब टाइटल। क्या है शीर्षक? बिल्कुल सही, आलसी गधा या कामचोर गधा। आप दोनों में से कोई एक लिख सकते हो। अभी आपने कहानी के बारे में सोचा, कहानी का शीर्षक भी सोच लिया है, उससे क्या शिक्षा मिलती है यह भी आपने आ, सोच लिया है। अभी आपको कहानी का लेखन करना है। तो कहानी का लेखन किस प्रकार करना है? तो पहले हमें कहानी का शीर्षक लिखना है। कहानी का शीर्षक है कामचोर गधा या आलसी गधा। कहानी का शीर्षक लिखने के बाद हमें कहानी लिखने का प्रारंभ करना है। बहुत समय पहले की बात है कि एक आदमी के पास एक गधा था। वह हमेशा कम काम करने की चिंता में रहता था। एक बार मालिक ने गधे की पीठ पर नमक लाद दिया। वे दूसरे गांव जा रहे थे। रास्ते में एक नदी थी, उसे पार किए बिना दूसरे गांव नहीं जा सकते थे। गधा जब नदी में उतरा तो पानी में काफ़ी नमक घुल गया और गधे का बोझ हल्का हो गया। नुकसान होने पर मालिक बहुत दुखी हो गया, पर गधा खुश था क्योंकि वह बोझ उठाने से बच गया था।
इस युक्ति से गधा प्रसन्न हुआ। वह प्रतिदिन नदी में जानबूझकर बैठ जाता था। मालिक का नुकसान होने लगा। मालिक बड़ी चिंता में डूब गया। गधे को पाठ सिखाने के लिए मालिक ने एक युक्ति निकाली और एक दिन गधे के पीठ पर रुई ला दी। गधा प्रसन्न था क्योंकि वह सोच रहा था कि पानी में जाते ही बोझ कम हो जाएगा। जैसे गधा नदी पार करने के लिए पानी में उतरा कि सारी रुई भीग गई और उसका बोझ और भी बढ़ गया। अब उसे अपनी भूल समझ में आ गई। आगे से किसी भी काम से बचने की बात उसने सोची ही नहीं। इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? तो शिक्षा एक, जीवन में कभी भी कामचोर न बनना चाहिए। दो, कामचोर और आलसी मनुष्य जीवन में सफल नहीं होता। बच्चों, हम एक बार फिर कहानी को देखते हैं। कहानी का शीर्षक, कामचोर गधा। बहुत समय पहले की बात है कि एक आदमी के पास एक गधा था। वह हमेशा कम काम करने की चिंता में रहता था। एक बार मालिक ने गधे की पीठ पर नमक लाद दिया। वे दूसरे गांव जा रहे थे। रास्ते में एक नदी थी। उसे पार किए बिना दूसरे गांव नहीं जा सकते थे। गधा जब नदी में उतरा तो पानी में काफ़ी नमक घुल गया और गधे का बोझ हल्का हो गया। नुकसान होने पर मालिक बहुत दुखी हो गया, पर गधा खुश था क्योंकि वह बोझ उठाने से बच गया था। इस युक्ति से गधा प्रसन्न हुआ। वह प्रतिदिन नदी में जानबूझकर बैठ जाता था। मालूक मालिक का नुकसान होने लगा। मालिक बड़ी चिंता में डूब गया। गधे को पाठ सिखाने के लिए मालिक ने एक युक्ति निकाली और एक दिन गधे के पीठ पर रुई ला दी। गधा प्रसन्न था क्योंकि वह सोच रहा था कि पानी में जाते ही बोझ कम हो जाएगा। जैसे गधा नदी पार करने के लिए पानी में उतरा कि सारी रुई भीग गई और उसका बोझ और भी बढ़ गया। अब उसे अपनी भूल समझ में आई। आगे से किसी भी काम से बचने की बात उसने सोची ही नहीं।
शिक्षा, जीवन में कभी भी कामचोर न बनना चाहिए। कामचोर और आलसी मनुष्य जीवन में सफल नहीं होता। तो बच्चों, इस प्रकार दिए गए रूपरेखा के आधार पर हमें पहले कहानी का शीर्षक लिखना है, उसके बाद कहानी लिखनी है और अंत में हमें उस कहानी से क्या शिक्षा मिलती है, उस शिक्षा को भी लिखना है। परीक्षा में kahani lekhan पर आधारित इस प्रकार का प्रश्न पूछा जाता है। प्रश्न, नीचे दी गई रूपरेखाओं के आधार पर कहानी लिखिए और उसे योग्य शीर्षक दीजिए। और बच्चों, यह प्रश्न हमें चार मार्क्स के लिए पूछा जाता है। रूपरेखा, मालिक का गधे के पीठ पर नमक लादना, नदी पार करते समय नमक का घुल जाना, बोझ हल्का हो जाना, दूसरी बार रुई लादना, भीगने पर बोझ बढ़ जाना और तकलीफ उठाना। शिक्षा, ऐसी रूपरेखा आपको दी जाती है और इसी रूपरेखा के आधार पर आपको कहानी का शीर्षक, कहानी और कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है, ये तीनों बातें लिखना आवश्यक होता है। धन्यवाद।